नमक का श्動画ना में तो नमक भी आपके चेहरे के लिए वही काम करता है जो बजार में मिलने वाली महंगी क्रीम करती है ये एक टोनर है, स्क्रब है, पिंपल और उनके निशानों को भी दूर करता है आज की वीडियो में हम आपको नमक को इस्तमाल करने के ऐसे तरीके बताएंगे जिनसे आप अपनी खुबसूरते को बढ़ा सकते हैं मगर सबसे पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चानल को सब्सक्राइब भी हुआ है तो अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो अब जानते हैं नमक से सुन्दरता भढ़ाने के उपाए नमबर वन धूप में बैठे रहने से चहरे पर टैनिंग आ जाती है इसको भी आप नमक की साहता से दूर कर सकते हैं आधा चमच शहद में दो चमच नमक मिलाकर अपने चहरे पर लगाईए फिर कुछ देर बाद रख कर इसको साफ कर दीचे अगर हफ्ते में कम से कम दो बारा पैसा करेंगे तो कुछ ही दिनों में आपके चहरे से टैनिंग की समस्या दूर हो जाएगी नमबर टू नमक एक बहुत ही अच्छे स्क्रब का काम करता है आप नमक के दुआरा अपने चहरे से डैडी स्किन सेल्स और ब्लैक एंड वाइट हैड्स को तूर कर सकते हैं इसके लिए आप बिना उबले दूद को अपने चहरे पर लगाकर सूखने दीजिए फिर थोड़ा सा नमक लेकर अपने चहरे पर स्क्रब कीजिए यानि के हलके हलके हाथों से रगड़कर दूद को उतार दीजिए इससे आपका चहरा एक दम से चमक जाएगा नमबर थ्री चहरे से पिंपल्स तो दूर हो भी जाते हैं लेकिन नूर को दाव को हटाने में काफी समय लगता है नमक के इस्तमाल से इस समस्या से मुक्ति पाई जा सकती है आप एक चमच नमक में एक चमच नीमू का रस मिलाईए और फिर उसको अपने चहरे पर लगा दीजिए कुछ दिरबार इसको चहरे से साफ कर दीजिए इस बात का खयाल रहें कि इसको ज़्यादर देर तक अपने चहरे पर ना लगा रह लेते इससे आपके स्किन रूख ही हो सकती है आप इस पर यूख को करेंगे तो कुछी दिनों में आपके चहरे से पिंपल की निशान चले जाएंगे नमबर फूर नमक एक बहतरीन टोनर का काम भी करता है इससे आप अपने चहरे से एक्ष्ट ओयल हटा सकते हैं और अपनी तुचा को अंदर तक साफ कर सकते हैं इसके लिए आपको करना सिर्फ इतना है कि एक कप पानी में एक चमच नमक मिला ले और फिर इसको एक स्प्रे बॉटल में भर ले इसको आप अपनी सूखी तुचा पर स्प्रे करें इस बात का खयाल रखना है कि इसको अपनी आखों से बचा कर स्प्रे करना है तो दोस्तो आज की वीडियो में आपने जाना है कि कैसे घर में आसानी से मिलने वाले नमक से तोचा संबंद समस्याओं से मुक्ति पाई जा सकती है बस आपको इस बात का ख्याल रपना है कि आपको इससे अपनी आखो से और तोचा पर अगर कहीं कट या चोट आदी लगी हो तो उससे बचा कर इस्तिमाल करना है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक और शायर कीजिए और यासी और जानकारिया पाने के लिए हमारा चैनल हेल्टिप्स ग्याने निंदी सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद